वेल्कम तो फिक्टर रेया दोते चैनल में आपका स्वागदा दोतों आज की वीडियो बड़ी धमाकेदार होने वाली है दोस्तों मैं आज आपके लिए स्प्रे गल लेका हूं एशन पेंट की जनती ट्रू केर के नाम से आती है और दोतों यह कंपनी यानकी पावर टूल औ दोतों इसके जनसे मार्कीट में आपको टूल मिलेंगे एशन पेंट टू केर के नाम से आपको मिलेंगे और काफी लॉंग टाइम तक चलते हैं और काफी जनी कि यह अपने प्रीमियर क्वाल्टी के होते हैं और दोतों जोनसा वीडियो का मैंने लाइक का टार्गर रखा वह मनें 10,000 का रखा वो मुझे पता सभी कारपेंटर भाई या पेंटर सभी वीडियो शुरूरू उन से पहले लाइक का बटन दबा देंगे चलो दो तो इसकी अन्बोक्सिंग चुरू करते हैं कि अन्बोक्सिंग चुरू करने से पहले मैं आपको थोर से भार का बोक्स दिखा देता हूं तो बोक्स को इस तरीके गा दे रखा इसका अगा कि अगा यूजर मेनविल मिलता है क्योंकि इसको पढ़ना बहुत जुरूरी होता क्योंकि ऐसी मशीनों के साथ गाइनेस बहुत जुरूरी होती है उन्हेंने पूरा यहां पर बताया है भी रखा है भी किस तरीके आपको व्यांश थे इसत्वाल करनी है और दो तो एक हमें इसके त साग filter paper मिलते हैं जिसकी मतदसे हम अपना paint वगारा को चांद सकते हैं आम तर पर comment section में जारा तर यहीं बोलते है painter भाई हम हमने पेंट भी बहर दिया हमारी machine चलनी रही दोस्तों आम तर पर क्या होता है हम उसको paint को filter नहीं करते हैं यह हम हाथ के साथ भी मिलते हैं यहाथ के भी बाल व्यद्ट थरुकर है एंडर चला ब्यर्च देख़ व्यदर होती हैं यह यह पूरी मशीन की बात कर लेते हैं आइ बारे मुझकं दोस्तों कंप्पणी में मशीन रएप रिमında चूप दूसर सब्सक्षप सके हैं दोतों यासे कि आप जानते हो यहां पर इन्हों ने यह मशीन का दिल है यहां पर इन्हों जो उन्सी ब्रांडिंग कर रहा किया एशिन प्रेंट टू के नाम से यह मशीन सप्रेगन हमें मिलती है और अगर अगर मैं इसके कलर कॉंबिनेशन की बात करूं तो आपको नजर आ होगा ब्लैक और येलो के अंदर है और काफी यानि की देखने में काफी खुबसूरत लग लिए अपने आप में और दोस्तों इसके हैंडल की ग्रिप काफी बढ़ी है जोंसा आप ब्लैक कलर का देख रहे हैं इससे का हुता हमारा जो जब हम हाथ से पकड़ते हैं इसको ए कि बात करते हुआ वायर इसके साथ मुझे दो मीटर मिलती है को पर रॉर और कि यहार पर को इसके यहां पर चडा रखे जिस्से इसे क्या होता है थाया तार की सेथी काफी बनी रहती अगर मैं इसके भाइल कर प्लकर यानि उन्स आप पेंट के अंदर भरते हैं तो हमारा यह ऐसे मशीन पल्टेज नहीं है तो आए नोजल सप्रे के बारे में हम बात कर लेते हैं दो तो जूंसरा हमारा कंटेनर में पैप जाएगा काफी है वी डूटी पैप है आप अपने हिसाब से अग्ज़स्टमेंट कर सकते हो अगर आपक छोब के और सकते हो इसकी इसकी शेटिंग यहां से कर सकते हो और यहां पर यहां पर इन्होंने नोब दे रखी है अगर आपने सर्कल में सप्रे करना है तो आपने का Mark लनांए Frame कर ले नirmi है अगर उपले सिकड़े निए जा और यहां करेंगा एग का और इसके पर आइश bringing हमारा paint आता है एक लिटर के करेभ़ आता है और यहां इनगे marking भी दे रखिए कितना आपका होगया कितना आपका अब इवी रहता है और एक के साथ यह कर दो करेगा यारी कि दोनों चीजे साथ में टैच होगी है अब आप इसको ऐसे वर्क कर सकते हैं जब यह हमें बाहर निकालना तो हमें क्या करना है यहां से इसको पुछ करना नीचे की तरफ तो यह हमारा बाहर निकल जाएगा सप्रेगन के बारे में और हम जानकारी ले लेते हैं दोतो हम इसके साथ क्या क्या काम कर सकते हैं जैसे घर की दिवारे वगारा होगी चते वगारा होगी जैसे हमारी गिरिले वगारा होगी फनिचर वगारा होगी हम सारे काम इसके साथ कर सकते हैं जो पहले के टैम में क्या हो होता है और दोतों आम तोर पर जैसे मेरे पेंटर भाई हैं जैसे साइड वगारा पर काम करने जाते हैं कंप्रेशर वगारा नहीं लेकर जा सकते तो यह चोटा टूल अपने अपने साथ रखे कर सकते हैं अगर दोतों मैं इसकी वाट की बात करूं तो 750 वाट है अगर इसकी अगर दोतों इसकी एर फ्लो की मैं बात करता हूं 0.2 और 0.4 बार है इसका अगर दोतों इसकी वेट की बात करूं जोंसा इसके अंदर मैंने पेंट नहीं डाल रखा यह 1.5 kg के क्रीब है अगर दोतों आपको रचेज वगारा करनी है तो दोतों आम आपको हाड़वेर की द आपको इसका डिस्केशन में दे दूंगा तो वहां जाकर प्रचेट कर सकते हैं जोंसा एमा जोन पर प्राइज आए अठारा सो या उन्नीस और पर प्राइज थोड़ा सा अप डाउन होता रहता तो वहां जाके बाकी मैं आपको इसकी वर्किंग करके दिखाता हूं दोस्तों अब हम भार आगे हैं मैं आपको स्प्रेई गन को इस्तमाल करके दिखाऊंगा किस तरीके दोस्तों जो मैंने वोल का एरिया लिया वह नोवाई साथ का है यानि कि 33 फूट के करीव हो जाता है तो हम देखेंगे एक लीटर में यह कितनी दिवार कंपलीट होती और कि यह मैं आपको उगुचा करके दिखा रहा हूँ यह देखो मैं कैसे निकल रहा है इसके अंदर से दोस्तों वीडियो के शुरू में जैसे मैंने कप के वारे में बताया था है तो इसके अंदर से क्या होगा जैसे हमारा पींट वगरा जाएगा तो जितना हमें में चाहिए तो हमें पता लगे पचीज से यानि की साथ सेक्ट में कप खाली होना चाहिए यासे कमपणी ने बोला है कि तो मैं आपको टैमर भी मैंने ओन करके दिखा देता हूँ कप हमारा खाली हो गया पूरा दोस्तों तो अब जैनकी बिल्कुल ठीक है ठीक हुआ कर दो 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 आड़ी लुट लुट टुट भुट लुट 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 कर दो करें भाज करें कaré लाओं लागं गञआ लागं को तो का लागं अबाव लाओं करा लाओं को चिक हाप तो जैसे कि यह फैनल हो गया मैंने इसके ओपर एक ही कोट मारा यह यह नो भई साथ का था तरे सिर्फ फुट के ग्रीव एरिया बनता है तो एक लीटर में जैंक होगा अगर यह काम हम बुरुष के करते है तो मुझे लगता डेर से पौने दो लिटर के करीब हो जाना था अभी एक कोट में देखो कितनी अभी मैंने इसके अंदर कोई पट्टी वगारा भी नहीं खीची थी यह देखिए मैं थोड़ सा नजदीक से दिखाता हूं कि यह देखिए और प्रोपर इसका जंसा फ्वा बैल की नोटिक्वेशिन आपको सबसे पहले मिल जाएगी रही नहीं वीडियो के साथ जंनयता बाग्द झाल झाल झाल